गेदे को बेट माई चुरैन दी दी वाव हवा का सेर करते हुए मैं जारी हूँ घर लोग फ्रेंट्स कैसे आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो आज का जो वेडियो है आप थबनेल देखके समझ गया होंगे कि कहां का है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो को पूरा देखीएगा इसमें बहुत सारी मस्ती है और हम पहुँच चुके हैं रेवती रेश्ट्रेंट नेपाल में ये इंडियन रेश्ट्रेंट है यहां पर आपको इंडियन खाना मिल जाएगा और यहां का रेश्ट्रेंट बाकी में बहुत अच्छा था सबसे पहले तो यहां पर सफाई बहुत जारे थी और यहाँ पे आपको प्राइबेट रूम भी मिलेगा और इनसे मिली ये इंडिया के सबसे बेश्ट डांसर इशो गंधी बाद पेटा गंधी बाद तुमली नहीं खाते के चिकाई इच्छू बेबी ये देखो बैट मैं चुरैंदी दी इच्छो बया ये रहा हमारी मस्ती इशान के साथ ये रहा बुगा वाली किष्छी और कहते है न जहां पे जा और उस जगह की फेमस डिस ना खाया तो फिर क्या किया और ये है यहां का नेपाली डिस धुपा अब जल्दी से खाते हैं उसके बाद हम लोग चलते हैं अपने भूत खुला वाटरफॉल और हम पहुच गए और चलिए आपको बिलवाते हैं सबसे पहले इस चुट अब चलते हैं यहां पर बहुत सारी सीडिया हैं जो हम लोग को बहुत को बहुत ताइम लगेगा नीचे जाने साइड साइड में छोटा-छोटा गार्डेन बनाया है अगर आप रिलाक्स करना चाहां तो उसमें जा सकते हो यह रहा गार्डे तो फ्रेंड हम आपको यह बत नस्तिकी पर यहां का पानी कैसा है हम पूस्ते अंची से अंची पारी कैसा यहां का बहुत थंडा पानी है यहां का तो फ्रेंट्स हम लोग को तो बहुत मज़ा आया और अब चली पूस्ते इशान्त को कितना मज़ा आया इशू इशू बेबू अपको मज़ा आया हाँ इनको बहुत मज़ा आया काफी खुस नहीं यह देखिए जीनी को इनको अलगी मज़ा मिल रहा है अब यह देखिए हमारी जीनी कैसे लेज खाती है लेज के पैकेट में घुसके लेज खा रही हैं और यह देखिए हमारी शान्त पाबूश हो गए काफी ठक गए नो और यहां पर हम लोग भी काफी बोर हो रहे थे अंसी कुछ जादे बोर हो रही है तो गई हवा लेने और यहां पर हम लोग अपनी पिक देख रहे हैं किसकी पिक कैसी आई और यह देखिए शान्त की पिक बहुत अच्छी आई है तो फ्रैंट्स उमीद करते हैं आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा और हमें कमेंट करके बताइए इशांत और जीनी की मस्ती आपको कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी तो जल्दी से लाइक कर दो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो और टेक केर बाबाई